Hello guys, welcome to Constance Mind. मैं हूं दीपक एंड आज हम बात करेंगे एक शिक्षक भर्ती की नोटिफिकेशन के बारे में। ये पीजीटी की नोटिफिकेशन है एंड इसमें कुल 2800 से ज़्यादा पद हैं जिसमें आप आवेदन कर सकते हो। आवेदन शुल्क यहाँ पर केवल सौ रुपये है और अभी एप्लीकेशन स्टार्ट नहीं हुआ है, पाँच अप्रैल 2023 से स्टार्ट होगा, जिसकी लास्ट डेट चार मई 2023 तक होगी। यहाँ पर वेतन आपको साठ से सत्तर हज़ार लगभग मिलने की चांसेज हैं। और यहाँ पर जो विषय है वो जीव विज्ञान, रसायन विज्ञान, भूगोल, हिंदी, अर्थशास्त्र, संस्कृत, इतिहास, भौतिक विज्ञान, गणित, अंग्रेजी और वाणिज्य के सब्जेक्ट यहाँ पर हैं। इससे सीटें भी दी गई हैं। तो देखते हैं ये नोटिफिकेशन कहाँ से है और कितने लोग आवेदन कर सकते हो। चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। आप लोगों में से बहुत लोग कहते थे कि जॉब्स की भी अपडेट दे दी, दे दिया जाया करे, तो इसी वजह से अब जॉब की भी अपडेट कुछ कुछ समय पर आती रहेंगी यहाँ पर। साथ में पीएचडी की नोटिफिकेशन भी हम बताते रहेंगे, ठीक है। तो दोस्तों ये देख सकते हो आप, झारखंड कर्मचारी चयन आयोग से ये नोटिफिकेशन है और ये PGTTCE 2023 का रेगुलर वैकेंसी है। इसमें जो है स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षक प्रतियोगिता परीक्षा 2023 के थ्रू यहाँ पर ये आपका यहाँ पर रिक्रूटमेंट है और ये एक नियमित भर्ती है। यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन आपको करना होगा। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की website jssc.nic.in। इसमें आपको एक चीज़ और बता दें कि इसमें सिर्फ झारखंड वाले ही स्पेशली, स्पेशली जो है वो आरक्षण के पद का लाभ उठा सकते हैं। यहाँ पर इसीलिए सिर्फ झारखंड वाले ही आवेदन करेंगे। यहाँ पर अदर स्टेट का वैसे कहा तो नहीं गया है नोटिफिकेशन में कहीं कि सिर्फ झारखंड वाले एलिजिबल हैं, बट अकॉर्डिंग टू नियमावली, मतलब जो यहाँ की ऑर्डिनेंस है या फिर नियमावली है, उसके अकॉर्डिंग झारखंड वाले ही इसके लिए स्पेशली एलिजिबल हैं। और ये जो झारखंड स्टाफ सिलेक्शन कमीशन है उसके थ्रू है। इसमें सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी है। जो पहले 2022 में आवेदन किए थे या जो अनुसूचित जाति या जनजाति के हैं उनको यहाँ पर जैसे कि जो पहले आवेदन किए उनको एप्लीकेशन से छूट मिलेगी एंड जो अनुसूचित जनजाति वाले हैं उनको पचास रुपये की छूट मिलेगी, उनको फिफ्टी परसेंट ही फीस देना होगा। यहाँ पर सबसे पहले रजिस्ट्रेशन आपको करना होगा वेबसाइट पे। अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, पाँच अप्रैल से स्टार्ट होगा। यहाँ पर जो यहाँ पर नियमित नियुक्ति है, मतलब सीधी भर्ती में रिक्तियों का जो विवरण है, कुल ग्यारह सब्जेक्ट हैं। जीव विज्ञान से दो सौ अट्ठारह, रसायन विज्ञान से दो सौ सत्ताईस एंड ये आरक्षण एक कैटेगरी वाइज भी सीटें डिवाइड हैं, उसको भी आप देख लीजिएगा। भूगोल में एक सौ चौंसठ है, हिंदी में एक सौ तिरसठ, अर्थशास्त्र में एक सौ सड़सठ, इतिहास में एक सौ बयासी, संस्कृत में एक सौ उनहत्तर एंड भौतिक विज्ञान में दो सौ इक्यावन, गणित में एक सौ पचासी, वाणिज्य में दो सौ, वाणिज्य मतलब कॉमर्स, अंग्रेजी में दो सौ ग्यारह। कुल ग्यारह सब्जेक्ट में ये लगभग अट्ठाईस सौ के प्लस सीटें हैं। एंड उसके बाद बात आती है यहाँ पर कि सीमित भर्ती जो कार्यरत टीजीटी शिक्षकों के लिए है, वो यहाँ पर इसमें भी ग्यारह सब्जेक्ट हैं बट सीटें कम हैं, इसमें दो सौ प्लस सीटें हैं। एंड जीव विज्ञान में तिहत्तर और केमिस्ट्री में आप पचहत्तर है, जियोग्राफी में चौवन है, हिंदी में चौवन है, अर्थशास्त्र में पचपन है, इतिहास में इकसठ है। उसके बाद संस्कृत है, संस्कृत में अट्ठावन सीटें हैं, भौतिक शास्त्र में पचासी सीटें हैं और गणित में तिरसठ सीटें हैं, वाणिज्य में सिक्सटी सेवन है, अंग्रेजी में सेवेंटी थ्री। तो इस तरह से कुल सीटें हैं। यहाँ पर आप का एलिजिबिलिटी अगर बात की जाए तो नीचे दी गई है। जो एलिजिबिलिटी है, मुख्य जो योग्यता है वो ये है कि किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से आपके विषय में आपका पीजी होना चाहिए और उसमें पचास प्रतिशत अंक आपके होने चाहिए। साथ में बीएड भी आपका पचास प्रतिशत अंक के साथ होना चाहिए। इंटीग्रेटेड बीएससी एड है तो जिसको आप ये ग्रेजुएशन प्लस बीएड कहते हैं, वो है तो भी चलेगा। एंड साथ में कुछ और योग्यता है उसको आप देख लीजिएगा। यहाँ पर पाँच प्रतिशत की छूट जो है रिजर्व कैटेगरी को मिलेगी, मतलब कि एस सी एस टी को, ठीक है। यहाँ पर आयु सीमा भी निर्धारित की गई है। न्यूनतम आयु सीमा आपका इक्कीस वर्ष होना चाहिए, जो कि एक एक दो हज़ार तेईस से कैलकुलेट होगा। एंड अधिकतम आयु सीमा एक आठ दो हज़ार उन्नीस से कैलकुलेट होगी, जो कि चालीस बयालीस तिरालीस पैंतालीस वर्ष तक है। ये अकॉर्डिंग टू कैटेगरी वाइज है, ठीक है। तो यहाँ पर उसके बाद जो आरक्षण के लिए जो दावा करेंगे उनको सर्टिफिकेट वगैरह भी देना होगा, तो वो सब स्टेट के अकॉर्डिंग ही चलेगा। ऑनलाइन आवेदन करने की जो दिशा निर्देश हैं या फिर आप देखोगे इन्फॉर्मेशन वो नीचे दी गई है। इसमें सब कुछ दिया गया है कि कैसे आपको क्या क्या किस एप्लीकेशन को कैसे कहाँ क्लिक करके भरना है, स्टेप वाइज दिया गया है। यहाँ पर क्या क्या डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं वो सारी प्रक्रियाएँ। यहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट डेट जो बताई गई उसमें कहा गया है कि पाँच अप्रैल से चार मई तक आप आवेदन कर सकते हो, छः मई तक आप शुल्क भुगतान कर सकते हो, मतलब आवेदन शुल्क, एंड आठ मई तक आप अपना फ़ोटो एंड सिग्नेचर अपलोड कर सकते हो। दस मई से बारह मई तक को आपको करेक्शन का समय मिलेगा, जिसमें कि आपको जो बेसिक चीज़ें हैं वो छोड़ के सारी कुछ आप करेक्शन कर सकोगे। यहाँ पर पेमेंट जो है वो गेटवे के थ्रू ऑनलाइन ही रहेगा। एंड परीक्षा कैसे होगी, तो ये कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम यहाँ पर होगा। परीक्षा का स्वरूप यहाँ पर मुख्य परीक्षा जो होगी एक चरण की होगी, मतलब कि यहाँ पर परीक्षा केवल एक चरण की होगी, जो मुख्य परीक्षा होगी उसी के अकॉर्डिंग होगा यहाँ पर आपका रिक्रूटमेंट। एंड ये जो मुख्य परीक्षा होगी वो बहुविकल्पी होगी, इसमें आपका प्रश्न पत्र दो होंगे, प्रथम एंड द्वितीय। जो दोनों प्रश्न पत्र होगा उसमें प्रथम प्रश्न पत्र में आपका कुल पचास प्रश्न होंगे, जिसमें कि एक एक नंबर का एक एक प्रश्न होगा एंड ये सौ अंक का होगा। प्रश्न पत्र जो द्वितीय होगा वो कुल उसमें सौ प्रश्न होंगे, डेढ़ सौ प्रश्न होंगे एंड वो कुल दो दो अंक का होगा, जिसमें कि तीन सौ अंक का टोटल रहेगा। तो प्रश्न पत्र पहला जो है उसमें भी तीन घंटा मिलेगा, द्वितीय में भी तीन घंटा मिलेगा और ये दो पालियों में होगा, ठीक है। प्रश्न पत्र पहला जो है वो सामान्य ज्ञान हिंदी भाषा की परीक्षा होगी एंड प्रश्न पत्र जो द्वितीय है वो आपके सब्जेक्ट की विशेष परीक्षा होगी। तो प्रश्न पत्र जो प्रथम है उसका सिलेबस पूरा यहाँ पर दिया गया है, इसको आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा, इसी से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एंड द्वितीय प्रश्न पत्र जो होगा मुख्य परीक्षा के आधार पर, इसमें आपको पचास प्रतिशत लाना होगा। अगर आप S C S T category के वाले हैं तो पाँच परसेंट की छूट भी मिलेगी। और यहाँ पर एक चीज़ और है कि प्रश्न पत्र जो पहला है उसमें मात्र न्यूनतम तैंतीस प्रतिशत अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा। अगर आप ये तैंतीस प्रतिशत अंक लाएंगे प्रश्न पत्र एक में तो ही आपका द्वितीय प्रश्न पत्र का मूल्यांकन किया जाएगा, अन्यथा नहीं, ठीक है। प्रश्न पत्र एक में स्नातक स्तर के प्रश्न रहते हैं एंड प्रश्न पत्र जो द्वितीय होता है उसमें पोस्ट ग्रेजुएशन स्तर के प्रश्न रहेंगे। तो जो प्रश्न पत्र द्वितीय होगा उसमें पचास प्रतिशत लाना अनिवार्य होगा एंड प्रथम में प्रश्न प्रश्न पत्र में आपका तैंतीस परसेंट लाना होगा। जो यहाँ पर यहाँ पर आपका सर्टिफिकेट वगैरह लगेगा वो उसके जो फॉर्मेट है वो यहाँ पर दिया गया है नोटिफिकेशन के साथ में। एंड जब आप एकदम नीचे आएंगे तो यहाँ पर सब्जेक्ट वाइज आपका सिलेबस सभी का दिया गया है, जिससे कि आपको तैयारी करने में आसानी होगी, ठीक है। तो इस तरह से ये सारी डिटेल थी, उम्मीद है सारी जानकारी हम आपको दे पाए होंगे। अगर कुछ छूटी है तो आप comment section में पूछिएगा। इसी तरह से आपको सभी स्टेट के अब जॉब के नोटिफिकेशन भी इस चैनल पर मिलेंगे। साथ में जैसे पीएचडी के एडमिशन के नोटिफिकेशन और प्रिपरेशन के नोटिफिकेशन मिलते हैं, चीज़ें प्रोवाइड की जाती हैं, उसी तरह आप आपके लिए जॉब की भी नोटिफिकेशन, चाहे असिस्टेंट प्रोफेसर की हो, टीचिंग वैकेंसी हो, कोई भी हो, सभी की नोटिफिकेशन आपको देंगे उस लेवल पे। ये नहीं कि आपको हम टेन प्लस टू का जॉब बताएं, ऐसा नहीं होगा।
हम आपको आपके लेवल के अकॉर्डिंग सारी जॉब की नोटिफिकेशन दे दिया करेंगे। तो इसके लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, टेलीग्राम से जुड़िए। Thank you so much for watching.